हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं बेसन methi ki sabji की रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी गुजराती स्टाइल में। तो चलिए बनाते हैं बेसन methi ki sabji. तो यहाँ पर देखिए मैंने methi लिया है, ये 250 ग्राम है। इसके पत्ते को मैंने तोड़ के लिया है और आपको इसको रफली कट कर लेना है। तो देखिए मैंने इसको रफली कट कर लिया। इधर मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है और सबसे पहले हम इस बेसन भुनेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है और इस सब्ज़ी को आप गर्मा गर्म खाएं, बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी होती है, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर देखिए गैस का फ्लेम हमको मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे आपको इसको भुनना है। तो टोटल तीन से चार मिनट लगेंगे और ये अच्छे से भुन जाएगा। तो देखिए इसको एकदम मीडियम फ्लेम पे आपको भुनना है। तो अब आप देख रहे हैं कि हल्का सा इसमें कलर हल्का हल्का चेंज हुआ है। यहाँ पर मैंने घी या कुछ भी नहीं डाला है, तो आपको भी नहीं डालना है। तो बस इस तरह से हमको बेसन भून लेना है। यहाँ पर देखिए अब इसमें से बहुत ही अच्छी सी महक आ रही है, यानी बेसन अच्छे से भुन के रेडी हो चुका है। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, फिर भी इसको चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से ना जले। तो ये देखिए इसको हम चलाते हैं और अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए बेसन भून चुका है। यहाँ पर देखिए हरी मिर्च, कढ़ी पत्ता, अदरक और जीरा है और हींग है। तो ये सब आपको लेना है। फिर से हमको गैस को पर ये कढ़ाई रख देनी है और इसमें एक बड़े चम्मच आपको घी ले लेना है। आप बटर भी ले सकते हो। मैंने देखिए जीरा डाल दिया है और अब हम अदरक जो कद्दूकस किया हुआ है वो डाल देंगे। और देखिए हरी मिर्च और कढ़ी पत्ता डाल दिया है और अब हम हींग डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए हींग डाल देने से क्या होता है कि इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए हींग भी मैंने डाल दिया है और इसको बहुत ही अच्छे से भुनेंगे, तभी ये जो टेस्ट है सब्जी का बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर देखिए इसको हमको अदरक को बहुत ही अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है और अब हम इसमें methi डालेंगे। तो methi को हमने बहुत ही अच्छे से रफली कट कर लिया था और तीन से चार पानी बहुत ही अच्छे से धो लिया है। तो इसमें थोड़ा सा पानी रहता है इस पत्ते में। तो ये देखिए इसको हमको डाल के और इसको पकाना है। और इस पहले इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर आप इसको ढक के पकाइए। तो देखिए इसको मिक्स कर लिया है और अब हम इसको ढक के पकाएंगे। तो देखिए अब हम यहाँ पर इसको ढक देंगे तो ये और भी बहुत ही अच्छे से ये methi जो है पक जाएगी। तो अब हम इसको ढक दे रहे हैं। तो जब तक ये पक रहा है, यहाँ पर देखिए मैंने कुछ मसाले लिए हैं। लाल मिर्च लिया है, हल्दी पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, गरम मसाला और नमक। बहुत ही सिंपल मसाला लिया है, इसमें ज़्यादा मसाला नहीं पड़ता है, फिर भी ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और आपको पता है methi बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो हमको सर्दियों में ऐसे खाना चाहिए methi. तो ये देखिए methi अब हम खोल के देखेंगे कि पका है कि नहीं। तो ये methi जो है बहुत ही अच्छे से अब हम चला के देखेंगे, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। और अब जो मसाला लिया था वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये देखिए आपको दिख रही होगी कि methi बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम इसमें जो मसाला है वो डालेंगे। सबसे पहले मैंने नमक डाल दिया है और अब देखिए अब हम गरम मसाला डाल दिए हैं और फिर हल्दी पाउडर डाल दिए हैं और अब हम धनिया पाउडर डाल देंगे और लाल मिर्च। तो अगर आप लाल मिर्च नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिए, उसके जगह आप हरी मिर्च ही थोड़ी सी मात्रा में और बढ़ा दीजिए। तो ये देखिए ये सब मसालों को डाल के और फिर हमको इसको ढक के पकाएंगे। तो बस दो मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी होती है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दो मिनट के बाद हम फिर से चेक करेंगे। दो मिनट हो चुके हैं। देखिए पूरा मसाला जो है इस methi में बहुत ही अच्छे से एब्ज़ॉर्ब हो चुका है। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है, एकदम यूनिक सब्ज़ी है। गुजराती लोग इसे अक्सर ही खाते हैं। तो ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से इसमें methi में मिल चुका है सारे मसाले। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके, एक बार में आपको बेसन नहीं डालना है और ना ही आपको पानी ऐड करना है, बस थोड़ा-थोड़ा करके आपको ये बेसन डालना है। तो देखिए इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डालेंगे। तो देखिए एक बार में मैंने ऐसे थोड़ा सा डाल दिया है बेसन और फिर हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें सारे बेसन को ऐड करेंगे। और एक बार में डालेंगे तो ये गुठलियाँ बन जाती हैं। तो ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि एक बार में सारे बेसन को आपको नहीं डालना है। तो देखिए इस तरह से हम डाल दिए और अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो अक्सर गुजराती लोग अपने हर खाने में चीनी ऐड करते हैं, तो आप भी चीनी ऐड करिए। बहुत ही यूनिक सब्ज़ी होती है और हेल्दी तो पूछिए मत, काफ़ी हेल्दी होती है। तो जाड़े के दिनों में ये बहुत ही अच्छी लगती है। अब हम इसको ढक के पकाएंगे। तो दो से तीन मिनट हम ढक देंगे तो चीनी बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और देखिए ये बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब इसको आपको अच्छे से चलाना है। ये एकदम अलग-अलग हो चुकी है, यानी कि देखिए ये परफेक्ट पक चुकी है। और गैस का फ्लेम यहाँ पर आप एकदम लो रखेंगे। तो ये देखिए ये एकदम अच्छे से पक चुकी है। इसमें अब लास्ट में आपको नींबू ऐड करना है। तो ये देखिए मैंने नींबू ऐड कर दिया है।
इस तरह से आधा नींबू आपको बहुत ही अच्छे से निचोड़ लेना है। तो ये देखिए सब नींबू मैंने निचोड़ लिया है और बस नींबू ऐड करने के बाद मैं मुझे गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट बेसन और methi ki sabji तैयार है। गर्मा गर्म खाइए, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी होती है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए बेसन methi ki sabji एकदम परफेक्ट रेडी हो चुकी है। I hope कि आपको ये सब्ज़ी ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you friend.